Hello everyone, welcome to botany student friends. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे importance and scope of floriculture के बारे में। तो floriculture हमारे पास जो एक ब्रांच है हॉर्टिकल्चर की, जो डील करती है cut flower, dry flower, loose flower, pot plants, cut greens, seeds, bulbs, landscape plant और उसके साथ साथ जो है वो उनकी marketing, production, value added product भी जो है वो करती है। ठीक है, तो ये हमारे पास floriculture की डेफिनेशन होगी। From a symbol of love and beauty, flower have transformed into an industry, generating income as well as employment. देखने में तो हर किसी को गार्डनिंग, flowers कितने सुंदर लगते हैं, ठीक है, वो एक सिंबल है लव और ब्यूटी का। उसके साथ साथ जो हम जो है फ्लावर से भी अपनी जो इनकम है वो जो है वो बना सकते हैं, ठीक है, वो बहुत से लोगों के लिए एक एम्प्लॉयमेंट का सोर्स है। बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं जो कि फ्लावरिंग पर डिपेंड है, ठीक है, जैसे धूप होगी, अगरबत्ती होगी, बहुत सारे सेंट जो है वो हमारे पास परफ्यूम्स वगैरह, टैल्कम पाउडर, इनमें भी जो है flowers का काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। There are more than 150 country which are involve in cultivation of ornamental plant. अब हम बात करेंगे मेन Exporter. हमारे पास मेन Exporter में सबसे पहले है the Netherlands, Colombia, Ecuador, Kenya, Israel, Italy, Spain, Belgium, Thailand, Germany, ये मेन Exporter है। importer कौन से हैं? UK, Germany, USA, the Netherland, France, Japan, Italy, Switzerland, Belgium और रशियन फेडरेशन, ठीक है, ये हमारे पास इंपोर्टर्स आ गए। नीदरलैंड जो है हमारे पास के की प्लेयर है floriculture industry में। लार्जेस्ट फ्लावर ऑक्शन मार्केट जो है सिचुएटेड है हमारे पास अल्सामेयर नीदरलैंड में। फ्लोरा होलैंड, ये भी नीदरलैंड में जो है बिगेस्ट फ्लावर ऑक्शन कंपनी है world की, फ्लोरा होलैंड, ठीक है, बिगेस्ट फ्लावर ऑक्शन कंपनी है world में पूरे। Floriculture जो है increase increasingly regarded as a viable diversification from the traditional field crop due to high return per unit area. Floriculture को काफ़ी ज़्यादा लोग यूज़ करें क्योंकि इससे जो है हाई रिटर्न मिलता है हमें, ठीक है। Therefore floriculture crop are known as low volume high value crop. क्या बोलते हैं इसको हम? Low volume high value crop बोलते हैं इसको, floriculture की क्रॉप को। इंडिया इज ब्लेस्ड। अब हमारी कंट्री इंडिया के बारे में बताया गया तो जो इंडिया है वो ब्लेस्ड है diversity of agro climate condition prevailing in different region of the country, ensuring production of almost all the ornamental crop throughout the year. हमारी कंट्री इंडिया, ठीक है, उसमें अलग अलग ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ में अलग अलग तरह का जो है वो इन्वायरमेंटल कंडीशंस होती हैं, अलग अलग तरह का जो है वो टेम्परेचर होता है। इस वजह से जो है वो सुटेबल है हर तरह के ऑर्नामेंटल क्रॉप जो है हमारे इंडिया में पूरे साल जो है वो लगाई जाती हैं, ठीक है। जियोग्राफिकली बात करें तो India is located between two major markets, एक यूरोप हो गया और दूसरा ईस्ट एशिया। इन दोनों से जो है इंडिया को काफ़ी ज़्यादा मार्केटिंग मिलती है। Wintering is being very mild and hence there is a lot of scope to export Indian flower to temperate countries during the winter season. हमारे पास जो है विंटर में बहुत ज़्यादा स्कोप होता है कि हम जो एक्सपोर्ट कर सके Indian flower को टेम्परेट रीजन वाली कंट्रीज़ में। ड्यूरिंग द विंटर, विंटर के टाइम पे, क्योंकि जो विंटर होता है उस टाइम बहुत से फेस्टिवल होते हैं, जैसे क्रिसमस हो गया, न्यू ईयर के डेज होते हैं, वैलेंटाइन डेज होते हैं, तो उस टाइम पे जो फ्लावर की डिमांड है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, ठीक है। लेबर कॉस्ट जो इंडिया है वहाँ पे बहुत ज़्यादा लो है, ये हर जगह पे आता है कि जो लेबर कॉस्ट है इंडिया में बहुत ज़्यादा कम है। Nearly ten to fifteen time cheaper than of similar employ in the Netherland, Israel और जापान। जापान से जो है टेन टू फिफ्टीन टाइम कम है। फ्लावर जो है हमारे पास सोशल फैब्रिक है our country के, and no function is complete. ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि कोई भी फंक्शन हो जाए हमारे पास, चाहे चाहे वो रिलीजियस हो, नेशनल हो, ठीक है, कोई भी फेस्टिवल होता है तो वो flowers के बिना कंप्लीट नहीं माना जाता, ठीक है। As far as flower trade is concern, that is for cut flower, loose flower, it is flourishing very well in our country because there is an increased trend of using cut flower from flower bouquet, arrangement in parties, function and all for and for indoor decoration of garland, gajra, vein and for offering to deities and thus demand of flower for these purposes unended. हमारे पास जो डिमांड है फ्लावर की वो अनएंडेड है, वो कभी ख़त्म ही नहीं हो सकती, चाहे वो सजावट के लिए हो, घर की सजावट करनी है हमें, किसी पार्टी में बुकेट लेके जाना है, ठीक है, जब कोई गेस्ट आ रहे हैं उनको देने के लिए, घर को सजाना है, किसी चीज़ को सजाना है, तो उसके साथ साथ हम जो है डाइटीज़ को भी ऑफर करते हैं, ठीक है, अपने देवी देवताओं को यूज़ भी करते हैं। गजरा और वेन के रूप में वुमेन्स जो है वियर करती हैं गजरा, उसमें भी हम फ्लावर यूज़ करते हैं। When flower trade is concerned, different flower like rose, chrysanthemum, gladiolus, tuberose are demand in the market as cut flower. ये कट फ्लावर के रूप में जो इनकी डिमांड होती है, ठीक है। वाइल जो चाइना एस्टर है, ग्लैडियर है, मैरीगोल्ड हो गया, क्रिसेंथम, जैस्मिन, इनको जो है लूज फ्लावर के रूप में जो है यूज़ करते हैं। तो हमने लूज और कट फ्लावर देख लिए। इसके साथ बोलें कि जो floriculture industries है वहाँ पे कट फ्लावर और लूज फ्लावर के अलावा ड्राई फ्लावर को भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, ठीक है। ड्राई फ्लावर हो गया, flower seed production, nursery industries, cut green, essential oil, natural dyes from flower, tissue culture and plant rental service, इनकी भी काफ़ी ज़्यादा जो है हमारे पास नीड होती है, ठीक है। इनकी भी हम floriculture industry को बना सकते हैं, हम floriculture industry इन चीज़ों पे भी, ठीक है। The scope of floriculture is evident from the increase in area from 53,000 hectare in 1993 to 1994, ठीक है, to 308,000 hectare in 2017 और 18। हमारे पास कितना ज़्यादा जो है इंक्रीज है, यहाँ पे 53 तो यहाँ पे 308,000 जो है वो इंक्रीज होगा 2017 और 18 में floriculture. Most of the area कहाँ से होते हैं हमारे इंडिया में? कर्नाटका, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, ठीक है, Which a production of one lakh eight hundred six thousand M T of loose flower, ठीक है। और हमारे पास seven hundred four thousand M T जो है कट फ्लावर है। टोटल एक्सपोर्ट जो हमारे पास floriculture कमोडिटी का है इंडिया में, वो है टू थाउजेंड फिफ्टीन और सिक्सटीन में हमारे पास four seven nine point four two crore rupees, out of which seventy percent जो है वो कंट्रीब्यूटेड होता है ड्राई फ्लावर से, ठीक है। The government of India has identified floriculture as extreme focus thrust area for exporting during I X plan. Ninth plan के अकॉर्डिंग उन्होंने जो इसको एक्सट्रीम फोकस थ्रस्ट एरिया में डाला है floriculture को। Government of India has step up the infrastructure for floriculture industries in major city like New Delhi, Mumbai, Kolkata, China, sorry Chennai, Pune and Bengaluru. तो हमारे पास जो ये सिटीज़ हैं इसको मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ भी बोल सकते हैं, तो इनमें जो है उन्होंने floriculture इंडस्ट्रीज़ के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर खोलने के लिए बहुत ज़्यादा स्टेप अप किए हैं, ठीक है। The agriculture and proceed food products export development authority, इसको बोलते हैं हम A P E D T A, is giving financial assistance to the some extent for various activity connected with export of floriculture products. उन्होंने जो है फाइनेंशियल असिस्टेंस दिए थे floriculture प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। Hundred percent export oriented unit, export oriented unit को हम लिखते हैं E O Us are located in and around Hyderabad, Andhra Pradesh में, जो कि बेंगलुरु, होसर, दोलार, दोदाबलापुर, देवानहल्ली कर्नाटका में जो कि साउथ में, और गुड़गांव जो कि हरियाणा में है नॉर्थ में, लोनावाला और पुणे महाराष्ट्र इन वेस्ट में। इन सब में जो है hundred percent export oriented unit जो है वो लोकेट की गई है इन सब जगहों पे या इनके आसपास, ठीक है। तो ये था हमारे पास आज की वीडियो जिसमें हमने देखा कि floriculture के हमारे पास क्या-क्या स्कोप है, कौन-कौन सी चीज़ों को हम जो है मार्केटिंग प्रोडक्शन कर सकते हैं, ठीक है, कौन-कौन से स्टेप्स हैं। तो इसी के साथ हमारी ये आज की video importance and scope of floriculture जो है वो कंप्लीट होती है। अगर आपको इस वीडियो के नोट्स चाहिए होंगे तो आप टेलीग्राम पे हमारा चैनल botany student सर्च कर सकते हैं और वहाँ पे आपको इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो मिल जाएगी, ठीक है। तो इसी के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.